फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे अमेरिकन राइटर Langston Hughes की एक शॉर्ट स्टोरी के बारे में, जिसका नाम है Thank You Ma'am. ये जो स्टोरी है ये 1958 में पब्लिश की गई है। इस स्टोरी में केवल दो मेजर कैरेक्टर्स हैं और पूरी स्टोरी इन्हीं दोनों के अराउंड घूमती है। इस स्टोरी में बेसिकली ये बताया गया है कि किस तरह ये जो टीनेज वाली उम्र होती है उसमें जो लोग होते हैं, जो बच्चे होते हैं, वो कुछ ना कुछ गलती करते हैं, अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए गलत तरीक़ों का भी सहारा लेते हैं। लेकिन जो उनके बड़े हैं उनका ये कह सकते हैं फ़र्ज़ है कि वो उन्हें सही रास्ता दिखाएं, उन्हें बताएं कि क्या उनकी गलती है और कैसे वो अपनी गलती को सुधार सकते हैं। साथ ही ये भी बहुत ज़रूरी है कि लोगों को जज नहीं करना चाहिए, यानी मिस्टेक सबसे होती है, लेकिन उस मिस्टेक के लिए हमें उन्हें जज नहीं करना चाहिए, बल्कि हमें उन्हें मौका देना चाहिए कि वो अपनी गलती को सुधार सकें, उसे समझें और दोबारा से एक नई शुरुआत कर सकें। फ्रेंड्स, अगर बात करें राइटर की तो Langston Hughes का पूरा नाम था जेम्स मर्सर Langston Hughes. उनका जन्म हुआ था फर्स्ट फरवरी 1901 में और उनकी डेथ हुई थी 22 मई 1967 में। वो एक American poet, social activist, novelist, playwright और कॉलमनिस्ट थे। साथ ही वो अर्लीस्ट इनोवेटर थे जैज़ पोइट्री के। उनके फेमस वर्क्स में the Negro Speaks of Rivers, the Weary Blues, Let America Be America Again, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और इस स्टोरी को समझने की कोशिश करते हैं। फ्रेंड्स, इस स्टोरी की शुरुआत होती है और हमें एक वुमेन के बारे में बताया जाता है जो कि हमारी स्टोरी की मेजर कैरेक्टर हैं। इस वुमेन का नाम है Mrs Luella Bates Washington Jones. ये जो मिसेस जोन्स हैं ये एक लार्ज वुमेन है और इनके कंधे पर एक भारी पर्स है। ये अपने घर को लौट रही हैं और रात के बहुत देर हो चुके हैं, ग्यारह बज चुके हैं। ये अकेली सड़क पर चल ही रही होती हैं कि पीछे से एक लड़का आता है और इनका पर्स खींचने की कोशिश करता है, लेकिन जैसे ही वो उस पर्स को खींचने की कोशिश करता है तो पर्स का जो स्ट्रैप होता है वो टूट जाता है, जिसके कारण वो लड़का डिसबैलेंस हो जाता है और वहीं पर्स पकड़े हुए रोड पर गिर जाता है। ये जो मिसेस जोन्स हैं ये तुरंत ही मुड़ती हैं, उस लड़के को एक ज़ोर से किक मारती हैं और उसका कॉलर जो है, उसके शर्ट का कॉलर पकड़ लेती हैं और फिर उससे कहती हैं कि मेरा जो पॉकेट बुक है जो तुमसे गिर गया मेरी पर्स से निकल करके, वो मुझे उठा कर दो, यानी मुझे मेरा पर्स उठा कर दो, और उसका कॉलर पकड़े रहती हैं। वो लड़का उन्हें वो पर्स उठा कर देता है। तो फिर वो उस लड़के से कहती हैं कि ये बताओ, क्या तुम्हें शर्म आ रही है? तुम चोरी कर रहे थे, मैंने तुम्हें पकड़ लिया, अब तुम्हें शर्म आ रही है? इस पर वो लड़का कहता है, यस मैम।
ये जो मिसेस जोन्स हैं, ये उससे दोबारा पूछती हैं कि तुमने ऐसा क्यों किया? तो वो लड़का कहता है कि मैम, मेरा ये एम नहीं था, मैं चोरी नहीं करना चाहता था। तो इस पर वो कहती हैं कि तुम झूठ कह रहे हो। उसी समय वहाँ पर से और भी कुछ लोग गुजर रहे होते हैं और सभी मुड़कर इन दोनों को देखने लगते हैं। ये वुमेन, ये जो मिसेस जोन्स है, ये दोबारा इस लड़के से पूछती हैं कि अगर मैं तुम्हारा कॉलर छोड़ दूँगी तो क्या तुम भाग जाओगे? तो इस पर वो लड़का जवाब देता है कि यस मैम, मैं यहाँ से दूर भाग जाऊँगा। तो फिर मिसेस जोन्स कहती हैं कि नहीं, तब तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगी अगर तुम यहाँ से भाग जाओगे तो। इस पर वो लड़का दोबारा से कहता है I am sorry, मुझे माफ़ कर दीजिए, I am sorry. इस पर वो वुमेन कहती हैं कि तुम्हारा चेहरा बड़ा गंदा है, तुम्हें पता नहीं है अपने चेहरे को धोना चाहिए, साफ़ रखना चाहिए, तुम्हारे घर में कोई तुम्हें ये सिखाता नहीं है। तो इस पर वो लड़का कहता है कि नो मैम। तो इस पर मिसेस जोन्स कहती हैं कि ठीक है, आज शाम को मैं तुम्हारा ये चेहरा धुलवा के रहूँगी। और ये सुनकर लड़का डर जाता है क्योंकि उसे इस बात की मीनिंग का समझ नहीं आता। अब यहाँ हमें उस लड़के के गेटअप के बारे में बताया जाता है कि ये लड़का 14 या 15 इयर्स का रहा होगा, काफ़ी दुबला पतला था, ब्लू कलर की उसने जीन्स पहनी थी और साथ ही टेनिस शूज़ पहने हुए थे। अब मिसेस जोन्स कहती हैं कि अगर तुम मेरे बेटे होते तो मैं तुम्हें सही और गलत इन दोनों में फ़र्क ज़रूर सिखाती और साथ ही तुम्हारा ये जो चेहरा इतना गंदा है ये भी तुमसे धुलवाती। ये बताओ क्या तुम भूखे हो? तो उस पर वो बच्चा जो है वो थोड़ा शर्मा जाता है और कहता है कि नहीं मैम, मुझे भूख नहीं लगी, प्लीज़ आप मुझे जाने दीजिए। तो इस पर ये जो वुमेन है, मिसेस जोन्स हैं, ये कहती हैं कि नहीं, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, तुम्हें आज की शाम मेरे साथ बितानी है और जब ये शाम ख़त्म होगी तो तुम्हें पता चल जाएगा कि Mrs Luella Bates Washington Jones आखिर क्या चीज़ है, मेरा नाम नहीं भूलोगे तुम कभी। और ये काफ़ी आयरॉनिक बात है क्योंकि बहुत ही लंबा नाम है इनका, तो याद रखना ज़रूर ही थोड़ा मुश्किल हो जाता है। अब ये जो लड़का है ये बहुत डर चुका है और इसके हाथ पांव कांपने लगे हैं, इसके चेहरे पर पसीने की बूंदें नज़र आने लगी हैं और इसे समझ में नहीं आ रहा कि ये जो मिसेस जोन्स हैं ये अब इसके साथ क्या करेंगी। अभी जो मिसेस जोन्स हैं ये इसे अपने साथ घसीटते हुए आगे लेकर जा रही हैं और अपने घर लेकर जाती हैं। गेट खोलती हैं, इसे अंदर ले जाती हैं और इसे एक सिंक के पास जाने को कहती हैं अपना चेहरा धोने के लिए। फिर पूछती हैं कि तुम्हारा नाम क्या है? तो ये लड़का बताता है कि मेरा नाम Roger है। तो इस पर वो कहती हैं कि Roger, एक काम करो, उस सिंक के पास जाओ, अपना चेहरा धो और ये लो क्लीन टॉवेल, एक सूखा साफ टॉवेल है, इससे अपना चेहरा पोंछो।
अब ये जो Roger है, इसे समझ में नहीं आ रहा कि मैंने इसका पर्स चुराया था, ये मुझसे मेरा चेहरा धुलवा रही है, आखिर करना क्या चाहती है ये? तो ये पूछ ही बैठता है और बोलता है कि क्या आप मुझे जेल ले जाएंगी? तो इस पर मिसेस जोन्स जवाब देती है कि इतना गंदा तुम्हारा चेहरा है कि मैं तो तुम्हें कहीं ना ले जाऊं, जाओ जाकर के चुपचाप अपना चेहरा धो और तब तक मैं कुछ खाने के लिए लगाती हूँ, तुम्हें भी भूख लगी होगी, कहाँ चोरी करते फिर रहे थे, मेरे साथ बैठकर तुम भी खा लो। और क्या तुम्हारे घर पे कोई तुम्हारा इंतज़ार कर रहा होगा, तुम भूखे हो, घर जाना है क्या? तो इस पर वो लड़का जवाब देता है कि मेरे घर पर कोई नहीं है। तो मिसेस जोन्स कहती हैं कि ठीक है, फिर बैठो, भूख तो लगी ही होगी और मुझे लगता है तुम्हें भूख लगी थी इसीलिए शायद तुम मेरा पर्स चुरा रहे थे। तो इस पर Roger जवाब देता है कि नहीं Ma'am, ऐसा नहीं है, असल में मुझे अपने लिए ब्लू कलर के जूते लेने थे, इसलिए मैंने आपका पर्स चुराने की कोशिश की। तो मिसेस जोन्स कहती हैं कि अगर तुम्हें जूते चाहिए तो इसके लिए तुम्हें मेरा पर्स चुराने की ज़रूरत नहीं थी, तुम मुझसे मांग सकते थे। और ये बात सुनकर ये जो Roger है ये और कंफ्यूज हो जाता है कि आखिर ये स्ट्रेंजर मुझसे ऐसी कैसे बातें कर रही है। अब उसे समझ में नहीं आता वो क्या करे, तो वो अपना चेहरा धो लेता है और उसके बाद टॉवल से अपना फेस भी साफ कर बैठता है। अब ये जो मिसेस जोन्स हैं ये एक चेयर पर, एक डे बेड पर बैठी हुई थी और फिर ये Roger से बात करने लगती हैं। ये Roger को कहती हैं कि तुम्हें पता है मैं भी तुम्हारी तरह एक समय में बहुत यंग थी और मेरे पास भी काफ़ी चीज़ें नहीं थी। और इतना बोलकर वो चुप हो जाती हैं। अब ये जो Roger है ये सोचता है कि ज़रूर ही ये आगे बोलेंगी कि मगर इतनी तकलीफ़ें होने के बाद भी मैंने कुछ गलत नहीं किया, तुम्हें मुझसे सीखनी चाहिए। इस तरह की बातों का वो इंतज़ार कर रहा था। मगर तभी मिसेस जोन्स कहती हैं कि ऐसा नहीं है जैसा तुम सोच रहे हो। जब मैं तुम्हारी उम्र की थी तो मैंने भी कुछ गलत काम किए हैं और मैंने क्या गलत काम किए हैं वो मैं तुम्हें नहीं बताऊंगी, बल्कि मैं तो भगवान को भी नहीं बताती अगर उन्हें पहले से पता ना होता तो। इसलिए ये सब कुछ मत सोचो, यहाँ बैठो, मैं खाने के लिए यहाँ पर खाना लगाने वाली हूँ, तुम भी बैठो, हम बैठ कर के खाना खाते हैं। और एक काम करो, अपने बालों में भी कंघी कर लो। अब ये जो लड़का है इसे धीरे धीरे मिसेस जोन्स पर विश्वास हो गया है। ये Roger नहीं चाहता कि दोबारा से मिसेस जोन्स इसे गलत समझें, तो इसलिए ये डिसाइड करता है कि ये अच्छी तरह से बिहेव करेगा और इनके साथ बैठकर डिनर करेगा। Roger पूछता है मिसेस जोन्स से कि क्या आपको स्टोर से कुछ सामान भी मंगवाना है, आप कहेंगी तो मैं आपके लिए ला सकता हूँ। लेकिन मिसेस जोन्स कहती हैं कि नहीं, मेरे पास सब कुछ है, कुछ भी नहीं चाहिए, आओ बैठो, बैठकर हम खाते हैं। और इसके बाद वो दोनों अच्छे से डिनर करते हैं। अच्छे से मिसेस जोन्स जो है वो Roger को पेट भर के खाना खिलाती हैं और फिर जैसे ही खाना वो खा लेते हैं तो वो उसे टेन डॉलर्स देती हैं और कहती हैं कि ये टेन डॉलर्स लो और अपने लिए अपने पसंद के वो ब्लू शूज़ तुम ले लेना और आइंदा से दोबारा कभी किसी का पर्स मत छीनना।
इसलिए क्योंकि अगर तुम कोई गलत तरीके से जूते पाओगे तो वो जूते तुम्हारे पास रहेंगे नहीं। हम अक्सर कहते हैं कि अगर पैसे जो हैं वो गलत तरीके से कमाए जाएं तो वो पैसे हम यूज़ नहीं कर पाते। बस वही चीज़ यहाँ पर ये जो मिसेस जोन्स हैं ये Roger से कह रही हैं। इसके बाद ये अपने घर का गेट खोलती हैं और Roger को जाने को कहती हैं और कहती हैं गुड नाइट, आगे से अपना ख्याल रखना और इस तरह की हरकतें मत करना। अब ये जो लड़का है, ये जो Roger है, ये बहुत कुछ कहना चाहता है मिसेस जोन्स को, ये बहुत कुछ बताना चाहता है, thank you कहना चाहता है, लेकिन ये कह नहीं पाता। तो इसके मुंह से सिर्फ दो वर्ड्स निकलते हैं, thank you. और इसी के साथ मिसेस जोन्स जो हैं वो अपने घर का दरवाज़ा बंद कर देती हैं और दोबारा कभी भी ये दोनों एक दूसरे को नहीं देखते हैं। यहाँ स्टोरी ख़त्म हो जाती है, लेकिन बताया जाता है कि एक सिंपल एक्ट ऑफ kindness जो है वो कैसे लोगों पर एक अच्छा इंप्रेशन छोड़ता है। ये जो मिसेस जोन्स थी ये चाहती तो Roger को जेल में डाल सकती थी, पुलिस से पकड़वा सकती थी, लेकिन इन्होंने Roger को अपने साथ ले अपने घर ले गई और उसे खाना खिलाया और फिर बहुत ही अच्छे से बात की, उसकी हेल्प की। तो इन सभी चीज़ों का क्या हुआ, Roger पर बहुत ही अच्छा असर पड़ा और हम कह सकते हैं कि Roger अब एक अच्छा इंसान बन सकता है, अपनी लाइफस्टाइल को बदल सकता है। तो फ्रेंड्स, ये थी Langston Hughes की short story Thank You Ma'am. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।